हलो फ्रेंज मेरे चैनल गुलदस्ता में आपका स्वागत है अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिले अगराने वाले हैं यकनी पुलाव और भुणा मुर्ग ये और यकनी पुलाव के लिए यकनी तयार करेंगे तो इसके लिए हम चिकन लिए हैं लगवाद 1,5 acknowledgement है ये इसमें रमनिस्टिक थोड़ा ज्यादा और बाकी के जो पीसे से वो धोरे से कम रखने हैं इसे धो करके अच्छी तरह से साफ कर लेना है और हलका सा इसे सूखा कर लेना है ताकि इसमें पानी ना रहे यखनी तयार करने के लिए हमें 5-6 प्याज को मोटा काट लेना है ये 1.5 किलो चिकन के लिए है 12-15 छिली हुई लसुन की कली 5-6 इंच के अधरक छिली हुई इसे छोटे-छोटे टुक्रे कर लेने है खरे मसाले में हमें चाहिए तेज पत्ता 3-4, 3-2 चमच साबूत धनिया, 3-2 चमच साबूत जीरा, 3-4 इंच दालचीनी के, 5-6 बरी इलैची साबूत एक छोटा चमच साबूत काली मिर्च, एक छोटा चमच लॉंग, 15-20 छोटी इलैची और थोरी सी जावीत्री और एक छोटा टुक्रा जैफल का, जैपत्री और जैफल को कुट करके बारी पाउडर बना लेना है जावीत्री और जैफल की कुटी हुए पाउडर हमें पुलाओं में डालने के लिए चाहिए, यखनी में यह नहीं डालना है तो आईए अब हम सबसे पहले फटा-फट यखनी तयार कर लिए, गैस हम आउन कर लिए हैं और एक बरे भगोने में 11 कप पानी हम लिए हैं पानी हमें उसी कप से लेना है जिससे हम चावल मापे हैं तो पांच कप हम चावल लिए हैं तो इसलिए 11 कप हम पानी लिए हैं ताकि यखनी बनाते समय ठीकन को वालते समय थोड़ा बहुत पानी जल जाता है एक से डेर कप तो बाकी का पानी हमें बचे जितने की हमें पु बड़े मसाले हम डालनेंगे तेज पत्ता दाल चीनी बरी इलैंची छोटी इलैंची साबूत जीरा साबूत धनिया लॉंग और काली मिर्च छिली हुए लहसुन और कटा हुआ अध्रग और मोटा कटा हुआ प्याज इससे ढख करके तेज आज पर एक उबाल आने तक पकाएंगे दस मिनट बाद हम ढखन हटा कर देख लिए हैं और पानी और मसाले काफी उबलने लगा है तो अब इसमें हम कटे हुए मुर्गे का पीस डाल लेंगे और अब हम यहां इसमें डालेंगे नमक स्वाद अमसार स्वाद और जितना क्वांटिटी हो मुर्गे की उसके हिसाब से और फिर इसे अब हम ढख करके तेज आज पर पकने के लिए छोड़ देंगे बीच बीच में इसे ढखन हटा कर हम देखेंगे ताकि यह उबलकर गिरेव ही नहीं और पकता रहे एक दो बार इसे बीच में हम चला देंगे पलट लेंगे एक दो बार इसे जितनी देर चीकेन को पकने में लगेगा तो इस बीच में अब ही हम पुलाव बनाने की तैयारी कर लेंगे तो यखनी पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले इस चावल को दो करके तीन से चावल पानी से निकाल देंगे और इसमें पानी नहीं रहने देंगे पानी सारा निकाल करके इसे रख देंगे 10-15 मिनट के लिए इसे बहुत देर तक पानी में नहीं रखना है मसाले में हमें चाहिए चार बरे प्याज जिसको की पतला चौप कर लेना है हरी मिर्च 5-6 अकर आप तीखा कम खाना पसंद करते हो तो मिर्च की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं और कुटी हुई जावित्री और जाइफल का जो हम पाउडर तयार किये हैं वो अद्रक लोसुन का पेस्ट करीब 3 बरे चमच और फोरन के लिए कुछ खरे मसाले छोटी इलैंची बरी इलैंची लॉंग दाल चीनी काली मिर्च और तेज पत्ते पुला के सारे मसाले की तयारी हो चुकी है और चिकन भी अब हमारा पक चुका है तो एक एक करके मुर्गे की पीस को हम निकाल लेंगे और इस सारे पीस को निकालने के बाद इसे हमें रूम टेंपरेचर पर लाने के लिए रख देना है और बात में इसे हम मैरिनेट करेंगे और इस मसाले वाला जो यह पानी है यही यखनी है तो इसे एक बरे च्छनी पे हम छान लेंगे और च्छने हुए यह साबुत मसाला जितना भी च्छनी में इसे फेक देना है और यह जो पानी है इसी में हमें पुलाव बनाना है तो आईए अब हम पुलाव बनाना शुरू करें इस उबले हुए मुर्गे के पीस को हमें रूम टेंपरेचर पर लाना है अभी यह बहुत जादा गर्म है जब यह थोड़ा ठंड़ा हो जाएगा तो फिर इसे हमें मेरिनेट करना है जब तक हमारा चिकन ठंड़ा हो रहा है तब तक हम पुलाव बना लेंगे तो गैस हम ओन कर लिए है और इसमें करी सिमोट्री पेंदी वाली ही हमें एक बड़ी से पतिले लेना है पतिला गरम हो गया था इसमें घी गरम करेंगे तो मैं अब इसमें हम कठा हुआ प्यास डाल थोरित चलाते हुए बुहनेंगे इसमें अभी हम डालेंगे हरी मिर्च प्यास को अभी चलाते हुए ही भूनना है और अभी इसमें हम अदरक और लासुन का पेस्ट मिक्स कर लेंगे और इसे अभी हमें चलाते हुए ही प्यास को गुलावी होने तक भूनना है तो प्यास भून चुके हैं तो अब हम इसमें चावल मिला लेंगे और इसे ज्यादा नहीं सिर्फ पांस मिनट ही इसे चलाते हुए हम भूनेंगे और अब हम इसमें मिलाएंगे चीकन यखनी जो हम तयार किये हैं वो तो यखनी मिलाकर हम इसे एक से दोबर चला लेंगे ताकि नीचे पेंदी में चावल चिपके नहीं और अब हम इसमें मिक्स करेंगे हमने जो जय फल और जावित्री का पाउडर बना कर रखा है वो पाउडर और थोरा सा गरम-मसाला पाउडर गरभा हम आपको पसंद हो तो मिक्स करें नहीं दो आप इसे कर सकते हैं इसमें हम नमक नहीं मिक्स करेंगे क्योंकि यखनी जो हम बनाए है वो आलेडी नमकीन है और वो काफी है हमारे पुलाव को नमकीन बनाने के लिए तो इसमें एक्स्ट्रा नमक हमें नहीं डालना है और अब हम इसे ढख देंगे और तेज आज़ पर ही इसमें हम एक उबाल आने देंगे बस हमें ध्यान रखना है कि यह उबल कर गिरे नहीं तो जब तक यह इसमें एक उबाल आ रहा है हम चिकन को मेरिनेट कर लेते हैं क्योंकि चिकन अब रूम टेंपरेचर पे आ चुका है ठंडा हो चुका है मेरिनेशन के लिए सबसे पहले हमें लेना है दही दही करीब 500 ग्राम है और यह बिल्कुल ताजा होना चाहिए खटा दही नहीं लेना है जीरा पाउडर गरम मसाला पाउडर लाल मिर्च पाउडर हल्दी नमाक चाट मसाला और सरसोते इस सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसमें उबले हुए मुर्गे के पीस को हमें अशी तरह से मिला लेना है यह मिल चुका है तो इसे अभी हम 10-15 मिनट के लिए रख देंगे भींगने के लिए मसाले में पुलाव का धकन हटा कर हम देख लिए है तो इसमें उबाल आने लगा है तो अब हमें यहां आज को बिल्कुल धीमा कर लेना है और धीमे आज पर इसे हमें धक के पकाना है तो इसे अब हम धीमी आज पर रख देते हैं पकने के लिए इसे पकने में अभी कम से कम आधा हंटा लगेगा जो बिल्कुल ही धीमी आज पर इसे हमें पकाना है और जब तक यह पक रहा है हम तब तक मुर्गे को प्राइ कर लेते हैं तेज आज पर हमने प्राइपेन को गर्म कर लिया है और इसमें हम डालेंगे सरसो तेल सरसो तेल हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें एक एक कर हमें पीस डालना है और इसे बीच बीच में हम फल्टेंगे मैं थोड़ा सा इसको कुरकुरा तल रही हूँ अगर आप चाहें तो इससे इससे हलका सा कम भी कुरकुरा तल सकते हैं वह आप अपने पसंद के अमसारता लें और इसी तरह से इससे बार-बार पलटते रहना है चारो तरफ से और चिकन हमारा भून चुका है तो इससे हम निकाल लेंगे और इसी तरह से हम बाकी के भी सारे चिकन तल लेंगे तो मुर्ग हमारा सारा भून चुका है और फुला भी हमारा पक के तयार हो चुका है तो इसके उपर हमने धनी एक पत्ते से अलका सा सजा दिया है तो तयार है हमारा बहुत ही स्वादिस्ट यखनी पुला और भूना मुर्ग इस भूने मुर्ग को आप पाटी के लिए स्टार्टर की तरह भी हरे चटनी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं और आप चाहें तो इस तरह की यखनी बना कर इसमें थोरी सी निवू का रस और थोरी सी काली मिर्च पाउडर छीरा करके इसमें आप इसे सूप की तरह भी इस्तेम भी हैं तो मुझे उमीद है कि आपको यह बहुत पसंद आएगा आप भी बनाएं और खाएं तो इसी तरह के स्वादिस्ट और नए नए बेंजन को जानने के लिए जुरे रहे हमारे चैनल कुल दस्ता से आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक ने तब तक के लिए बाई थांक यू